इस्टापलस के सीरियल गुम है किसी के प्यार की कहानी में शूती के आने के बाद से बहुत जबजस टर्ण आया है ये टर्ण साई और विराड की जिंदिगी में तूफान लेकर आएगा नीलबट, आईशा सिंग और एक्षवर्या स्टारल सीरियल में शूती के रोल की अदाकारा शफाक नाज नजर आ रही है ये विराड के दोस्त सदानन की प्रेगनेंट विधवा है अपने मिशन पर विराड की गोली से सदानन की मौत हो गई थी और जाते जाते सदानन ने शूती और होने वाले बच्चे की जिम्मेदारी विराड को दे दी थी इसी जिम्मिदारी को निभाने के लिए विराट शुती को नागपुर ले आएगा और एक होटल में रुखने को कहेगा शुती को होटल में ठहरने के बाद विराट चवान निवास में तो आ जाएगा लेकिन उसका दिमाग अभी भी सदानन के बारे में ही सोचता रहेगा वो हमेशा इस बात में गिल्ट रहेगा कि उसने उसे मारा है वह दूसी तर शुती के लिए वो चिंतित है क्योंकि होटल में उसे किसी भी वक्त अस्पताल में भरती कराया जा सकता है चुकि वो प्रेगनेंट है विराट के फोन पर शुती ने जब लगातार कई कॉल किये तो सही ने उसे पूछा कि ये शुती कौन है लेकिन विराट उसे कुछ नहीं बताता आने वन एपिसोड में आप देखेंगी कि विराट जब शुती से मिलने आधी राज जाएगा तो सही उसे कई सवाल पूछेगी इस पर विराट उसे डार देगा और चुप रहने को कहेगा मिशन से लोटे के बाद भी सही विराट के बिना ही राद बिताएगी होटर का स्टाफ शुती से बार बार उसकी आईडिम आगेगा ऐसे में विराट उसे चमान वाउस लेकर आएगा और सोचेगा कि वो यहीं रहे अगर ऐसा होता है तो विराट को ना केवल सही बलकि पूरे परिवार के सामने कई सारे सवालों का सामना करना पड़ेगा शुती का आना सही की जिंदगी में तूफान लाने जैसा है अब जब धीरे धीरे सही विराट को पसंद करने लगी है प्यार आने लगा है ऐसे में उसकी जिंदगी में शुती आ गई है विराट को जो वक्स सही को देना चाहिए वो शूती को दे रहा है और अचानक से आप देखेंगे एक रात वो विराट और शूती को सही विराट और शूती को केले में छत पर बात करते देख लेगी जिससे उसे बहुत तकलीफ होगी अब देखना ये है कि क्या शूती की वज़ा से पत्थी-पत्थी के रिष्टे में धरार आ जाएगी क्या होता है शो में आगे सारे डिस्टे सारे अप्डेश जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुर ना भूले